ए गुड मॉर्निंग गाइस, आज के व्लॉग में आपका स्वागत है। सुबह सुबह जो है मॉर्निंग वॉक करने जा रहा हूँ और थोड़ा सा लॉन टेनिस खेलते हैं, क्योंकि अगर आपको अपने आप को फिट रखना है तो ये early to bed early to rise. हाँ, सुबह के साढ़े पाँच बज चुके हैं, सन्नाटा छाया हुआ है, लेकिन देखिए रोड पे ट्रैफिक फिर भी उतना ही है भाई। लोग कहाँ जा रहे हैं यार, सभी जा रहे हैं मॉर्निंग वॉक पे लगता है। ठीक है, तो यार आज हम करेंगे <clears throat> मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन और उसके बारे में काफ़ी कुछ चर्चा करेंगे, तो आज के व्लॉग में बने रहिए। बाय।
हो गया।
गुड मॉर्निंग गाइस, आज स्लाइसी बूमर का रिजल्ट है, बस के लिए वेट करता हुआ। क्यों भाई दिल की धड़कन बढ़ गई है? चल ऑल द बेस्ट, ठीक है, अच्छा रिजल्ट आएगा। चलिए bye bye. A good evening guys, अभी तक आपने देखा कि यार आज सुबह जो है मैं टेनिस भी खेला, ठीक है, बढ़िया रहा, हेक्टिक डे था, ठीक है। तो हमने देखा था कि लास्ट व्लॉग में हमने matrices का प्रोडक्ट स्टार्ट किया था, ठीक है। तो matrices का जो प्रोडक्ट किया था तो उसका बताया था, ठीक है, इजी है, मुश्किल तो नहीं है ना, कोई बात नहीं, मुश्किल भी होगा तो करेंगे, ठीक है। तो आज उस प्रोडक्ट से रिलेटेड ही कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस आपको दी जाएगी, उसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। Slow and steady will pick the pace, okay. Now see, आज हम पढ़ेंगे various powers of matrices, various powers of matrices. यार ये क्या है, पहले एक तो कुछ गलत फहमियां दूर कर देते हैं, ठीक है, कुछ गलत फहमियां दूर कर देते हैं। अगर मान लो मैं आपसे कह दूं ऐसे कोई मैट्रिक्स है ए वन टू थ्री फोर, चलो अच्छी बात है। तो भाई अगर आपसे कहूं मैं A square, please note that it is not equal to one square two square three square four square, इसके बराबर नहीं होगी। ओके, अगर ये इसके बराबर नहीं होगी तो फिर क्या होगा? तो यहां जरा एक चर्चा करते हैं। अगर ए कोई मेरे पास एम क्रॉस एन मैट्रिक्स है, एम क्रॉस एन मैट्रिक्स है, और सपोज मैं निकालना चाह रहा हूं ए स्क्वायर, तो यार ए स्क्वायर का बेसिक मतलब क्या है, ए इंटू ए। और हमने कहा था कि जी प्रोडक्ट कब एग्जिस्ट करेगा, अब आपको बताया था मैंने कि ये एम और एन इक्वल होना चाहिए, तो यहाँ से कंडीशन क्या आई, यानी कि A has to be a square matrix, यानी कि जब भी आप किसी मैट्रिक्स की वेरियस पावर्स कैलकुलेट करोगे तो ए को क्या होना पड़ेगा, A has to be, A has to be a square matrix. ये जरूरी है, उसका स्क्वायर मैट्रिक्स होना जरूरी है। तो यार ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी कि सिंपल है, तो प्रोडक्ट ही निकालना होगा। तो ये सारी वेरियस पावर्स हम स्क्वायर मैट्रिसेस के लिए पढ़ेंगे, तो जरा इस पे चर्चा करते हैं। तो देखिए जरा ध्यान से आगे, सी ओके नाउ, जैसे मैं आपसे बात कह रहा था कि यार ए स्क्वायर का मतलब है ए इंटू ए। तो अगर जैसे ये आपके पास मैट्रिक्स थी A equal to one two three four, तो यार यहाँ ए स्क्वायर निकाल लेते हैं तो वो क्या आएगा, ए इंटू ए। तो देखिए कैसे आएगा, one two three four, one two three four. तो मैंने क्या बताया था यहाँ मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के लिए भाई आपको सेवन बनाना पड़ेगा, यानी कि ये और इधर ऐसे डाउन। तो करिए जरा पहला पहले से, तो one into one one, two into three six, then अब यहाँ करेंगे डाउन तो one into two two and two four जा एट, लाइक दिस। अब इसकी बारी है तो इसको भी कर लेते हैं भाई। ये क्या आएगा, three into one three, four into three twelve, and then three into two six, then four into four sixteen. तो भाई सोल होके आ जाएगा सेवन टेन और ये फिफ्टीन और ये ट्वेंटी टू, लाइक दिस। तो this way we have calculated A square. Now if somebody ask me what is A cube, यार ए क्यूब का मतलब क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर इंटू ए। तो भाई will continue like this. अगर इसी तरीके से ए रेज टू पावर फोर की बात करेंगे तो ए क्यूब ऑलरेडी कैलकुलेट कर रखे होंगे। So in this way if I continue like this, A raise to power m is A raise to power m minus one into A. तो गाइज देखिए सिंपल है, हमने आराम से प्रोडक्ट कैलकुलेट किया और रेमेडी क्या थी भाई, वो सेवन बनाने वाला। तो देखिए मैथ्स में आपको ट्रिक्स को तो लर्न रखना पड़ेगा, दिमाग में रखना पड़ेगा। सिंपल प्लस माइनस है, बस वो प्लस माइनस करने का तरीका समझ लीजिए कैसे हम कर रहे हैं, यानी matrix multiplication row is to column चलती है। तो अब इसी बात को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं, वो भी समझिएगा जरा ध्यान से। हमने आपको एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स बताया था, बताया था आइडेंटिटी मैट्रिक्स, अगर याद हो आइडेंटिटी मैट्रिक्स, आइडेंटिटी मैट्रिक्स यार इसका क्या मतलब है आइडेंटिटी मैट्रिक्स? सपोज मैंने आई टू लिखा था, अगर याद हो तो ऐसे लिखवाया था I two, we written I two like this one zero zero one. Suppose A मेरे पास कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स है like this A B C D. यार अगर मैं ए को इस आई के साथ मल्टीप्लाई करूं, ए इंटू आई टू, यानी कि ए बी सी डी, और यहां one zero zero one. Now let us do it, let us make the seven यार, जैसे करते थे। तो ए इंटू वन ए और बी इंटू जीरो जीरो। अब इसकी बारी है A into zero zero, zero into this B, like this. Now let us pick this, C को इसके साथ तो सी और डी को इसके साथ करेंगे zero, then zero plus D. Now what you have obtain A. तो basically what we have found here that A into I two और या I two into A is equal to A. जरा इस बात को एक चीज समझिए, ये ऑपरेशन, ये आइडेंटिटी वर्ड आया कहां से? याद करिए कि आपका जो वन होता है नंबर्स में वन, वो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होता है। तो बेसिकली यहां आप क्या करते थे, टू इंटू वन टू आ जाता था, थ्री इंटू वन थ्री आ जाता था। तो I hope यहां पर मैट्रिक्स प्रोडक्ट के रिगार्डिंग हमेशा ये ऐसे बिहेव करेगी। एंड प्लीज आगे जाके हम इस पे भी डिस्कशन करेंगे कि ये नॉन सिंगुलर पे बात करेंगे, आगे वर्ड आएंगे नॉन सिंगुलर, ज्यादा आगे नहीं जाते हैं, ठीक है। तो यहां तक आपको बात समझ में आ गई होगी। Now see, अब यहां कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट समझिए की, की कोशिश करना। यार हम मैट्रिक्स की वेरियस पावर निकाल रहे थे, various power of matrices, various powers of matrices, ये टॉपिक लेके चल रहे थे। ओके यार, अगर ए मेरी कोई डायगोनल मैट्रिक्स है like this A zero zero B, तो तब क्या होगा? डायगोनल आ गई ना, याद है ना। तो अगर मैं आपसे कहूं यार ए स्क्वायर निकालना, तो यार निकाल लेते हैं A into A, that is A zero zero B, ये आएगा A zero zero B. Now let us find the product. Seven बनाना, बना लीजिए सेवन, तो ए को ए से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, फिर प्लस जीरो, अब आगे यहां करेंगे डाउन तो zero plus zero. Now let us pick this zero plus zero, zero plus B square. आपने क्या देखा कि बेसिकली डायगोनल मैट्रिक्स के केस में ये ऐसे बिहेव करेगा। तो यानी कि अगर मैं ए क्यूब निकालूंगा तो भाई ये क्या बन जाएगा, A to the power three zero zero B to the power three. अगर मैं इसी तरीके से कंटिन्यू करता गया तो A to the power N ऐसे बन जाएगा।
तो भाई ये छोटी-छोटी बातें कई बार हेल्प करती हैं। तो डायगोनल मैट्रिक्स, तो यार ये बात अगर आपको समझ में आ गई है तो यहाँ जरा और भी बात समझने वाली है, तो समझिए। देखिए अब आइडेंटिटी मैट्रिक्स का भी बिहेवियर जज कर लेते हैं, तो देखिए जरा आराम से वो क्या चर्चा का विषय है। तो देखिए सपोज अब हमने आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऐसे बताई थी 1001, तो यार क्या ये डायगोनल नहीं है? हाँ है, एक स्केलर मैट्रिक्स है। तो यहां अगर मैं आइडेंटिटी का स्क्वायर करूंगा तो कहां जाएगा भाई, ये 1 का स्क्वायर 0 0 1 का स्क्वायर, तो बेसिकली क्या आया, आइडेंटिटी आया। तो मैं कह सकता हूं अगर identity raise to power n भी लेंगे तो 1 की पावर n 0 0 1 की पावर n जो कि आई के ही बराबर आएगा। तो ये चीज अपने दिमाग में अच्छे से रखना। I hope these things are clear for each and every one. Okay, चलिए अच्छी बात है। अब जरा एक और बात यहां करेंगे, वो भी समझना, कुछ प्रॉपर्टीज मैट्रिक्स के प्रोडक्ट से related. Okay, properties of multiplication, properties of multiplication, multiplication देखिए हमने पहले ही बताया था मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में A into B is not equals to B into A. इसका एक नाम होता है जिसको कहते हैं कम्यूटेटिव, यानी कि matrix multiplication is not commutative, matrix multiplication is not commutative. तो ये बात भी आपको याद रखनी होगी। ओके, इट्स ओके नाउ। लेकिन मैट्रिक्स प्रोडक्ट एसोसिएटिव होता है अगर प्रोडक्ट एग्जिस्ट करता है। इसको क्या कहते हैं? Associative law. We call this as associative law. तीसरा आता है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, यानी कि A dot B plus C is equal to A dot B plus A dot C. इसको हम कहते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। तो ये कुछ बेसिक बातें आपको दिमाग में रखनी होगी। अब यहां इस बात पर एक चर्चा करते हैं कि अगर if A is a square matrix, if A is a square matrix, If A is a square matrix तो A इंटू आई या I into A हमेशा A आएगा, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स के साथ ये हमेशा कम्यूट करेंगी। तो ये बातें अपने दिमाग में रखनी है भाई। So please keep these thing in your mind. तो देखिए इनकी कंजिक्वेंसी क्या होंगी वो भी आपको समझनी होंगी। Now let us understand it, what are the consequences of these things. Now suppose, uh, अगर अब आपसे कोई कह दे कि the problem is, problem is something like this, if A and B are square matrices, are square matrices of same order, और आपसे कोई कह दे then what is A plus B square। भाई सबसे पहली बात, यहां बच्चे गलती करते हैं, वो सीधा टेप देते हैं A square sir plus B square plus two, sir यही तो है, सर यही तो है। ओ भाई, ये भाई यहां ये ए और बी क्या है, मैट्रिसेस है भाई। तो ये भाई ये तो इसके बेसिक पे जाएंगे भाई। Please note that it is not equal to this. इसका बेसिक मतलब है अगर a plus B का स्क्वायर लिखा है तो इसका मतलब है a plus B का डॉट a plus B के साथ। अब जरा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाइए, a into a आएगा a square, a into b, a dot b, फिर b dot a plus b square. ये क्या बताया था, जरूरी नहीं है इक्वल है, तो भाई इसके बराबर आएगा। Is it okay? अगर वो गिवन है कि भाई A B equal to B है तो तब तो ये बात ठीक है। तो इन बातों पे विशेष ध्यान रखना है। अब अगर मान लीजिए ये ऐसे होता, A and I are the identity matrix of same order, तो भाई तब आप ये लगा देते, क्योंकि इस केस में अगर आप इसको ऐसे भी लिखते लाइक this, सी, तो आप लिखते A into A, A square, A into I या आई इंटू ए या आई स्क्वायर। तो यार यहां ये दोनों चीजें किसके बराबर होती है, बताया था ए इंटू आई या आई इंटू ए, ए के ही बराबर होता है। तो भाई यहां लिख सकते हो, यहां फॉर्मूला वर्क करेगा तो, और आई स्क्वायर आई के ही बराबर होता। तो प्लीज ये छोटी-छोटी बातें अपने जहन में बिठा लीजिए, तो it is not so difficult. एक यहां मैं आज के व्लॉग को एंड करने से पहले लास्ट चीज मैं यहां आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगा, this is what we call matrix polynomial. वो क्या है उसके बारे में भी जरा समझ लीजिए क्या है वो। Just try to understand it. What is matrix polynomial?
Matrix polynomial, matrix polynomial भाई कोई बड़ी बात नहीं है। आपको वो क्या कह देंगे कि एक स्क्वायर मैट्रिक्स दे रखी होगी ए, मान लीजिए कुछ ऐसे ए बी सी डी, और आपको एक एफ एक्स दे देंगे, F X, suppose F X is something, ये एफ एक्स पे भी चर्चा करेंगे, इस पे बढ़िया मजे लेंगे यार इसके, ठीक है, विल मेक इट इंटरेस्टिंग यार, डोंट वरी। ऐसे ए नॉट से चलो क्यूबिक ले लेते हैं, A one X square, A two X and से A three, where A zero, A one, A two and A three are real number and I mention A zero is not equal to zero. अब वो आपसे कह दे यार ये एफ ऑफ ए निकालो, यार ये एफ ऑफ ए का मतलब प्लीज स्विच ओवर करिएगा यहां पर। अब यहां एक बात समझिएगा प्लीज, अगर मैट्रिक्स इक्वेशन बनानी है तो will write this as A cube, A one, A two. अब यहां बच्चा कहेगा यहां क्या आएगा भाई, यहां कुछ नहीं आएगा, यहां A three into identity matrix, क्योंकि सम भी तो डिफाइन होना जरूरी है। तो ये इस बात की विशेष ध्यान रखिएगा। तो आई होप अब आप सेकंड एक्सरसाइज ट्राई कर सकते हैं गाइज, ठीक है। आज के व्लॉग में मैंने अभी थोड़ा सा ही मैट्रिक्स के प्रोडक्ट के बारे में बताया है। तो देखिए यार जी जान से पढ़िए, पढ़ाई मुश्किल नहीं है, ठीक है, विल मेक इट इंटरेस्टिंग, ठीक है। ऐसा नहीं है, देखिए मैं आपको बता दूं, टीचर्स को भी जब हम अपने समय में पढ़ते थे हमें भी चीज़ें मुश्किल लगती थी, बट क्या होता था कि हम कंसिस्टेंटली पढ़ते थे, we will make practice. Question को लेके without looking at the solution try to find the solution, ठीक है। और सोचिए, दिमाग लगाइए, भगवान ने दिमाग दिया है आपको, बड़ा अच्छा ब्रेन दिया है। Everybody has the equal brain. कई बार कहते हैं ना नहीं यार उसका बड़ा अच्छा ब्रेन, नहीं, डिपेंड आप उसको इस्तेमाल कैसे करते हैं। I know that you can do it and now this year will have a lot of vlogs, so let us in, uh, so guys enjoy each and every moment of these vlogs. Okay, so see you guys. Uh, अगर आज का व्लॉग आपको पसंद आया है तो भाई प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा and please do subscribe. Okay, keep motivating me. Thank you, bye.